आपको पता है सबमुध्हन की रोज एक क्लस लेकर आपके सामने आता हूं तो उसी करम में आज की जो हमारी भारते सम्भीधान की क्लस है उसके अंतर क्वार्ण हैं बिदाई का और नियाय पालिका में जो बेसिक अंतर हैं यह हम समझेंगे आम तोर पर मैंने देखा है दोस्तों कई बच्चे ऐसे होते हैं कई स्टुडेंट्स ऐसे होते हैं जो इन तीनों अंगों में अंतर नहीं कर पाते हैं और यही कारण है दोस्तों की संविधान अच्छ आपसे अनुरोध है कि आप वीडियो में अंते तक बने रहना और संबीधान की एक जो मजबूत पकड़ है दोस्तों वो यहीं से आपकी बननी शुरू हो जाएगी ठीक है तो शुरूआत करते हैं आज के वीडियो की तो सबसे पहले पढ़ते हैं कार्यपाली का बिधाई का फिर नियाएपाली का अब दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं हमारे भारत में जो है संसद्य व्यवस्था को अपनाया गया है और भारते संविधान में कार्य करने के संबंद में तीन अंगों को जो है सुवकार किया गया था जो है कार्यपाली का बिधाई का और निया पाली का क्या है इसके बारे में हम बिस्तार पूरबग जांगारी लेते हैं सबसे पहले इसके नाम में आपको दिखाई दे रहा होगा विधाय का जो कार्य होता है दोस्तों वो विधी बनाने का होता है विधी से मतलब है कानून बनाने का होता है यह हम दूसरे सब्दों में कहें तो यह जो विधाय का होती है दोस्तों यह विधायक बनाती है विधायक को क्या कहते हैं बिल कोई बिल अगर बनाने का कार्य होता है दोस्तों तो वो कार्य कोन करता है वो करती है हमारी बिधाई का ठीक अब दूसरी बात अब ये कानून बन गया अब इस कानून को लागू कोन करेगा तो दोस्तों इस कानून को लागू करने का जो कार्य दिया गया है वो दिया गया है दोस्तों कार्य पालिका को कारद्य पालिका कोई भी कानून लागू कर देती है ठीक अगर कानून लागू करने के संबंध में कोई चुनोती हो जाती है या कोई एसमंजस की स्थिदी पैदा हो जाती है नियाय पूर्ण उसका जो है मतलब एक तरीके से पालन होना चाहिए तो तब यही जो कानून होत तब जाता है दोस्तों यह नियाय पालिका में यानि कानून अंचुनोती कि अगर कोई बिल बना है जिसे कानूनी चुनोती दी जा सकती है या फिर अन्याय या नियाय किसी भी प्रकार से ठीक है दोस्तों तो उसको कहां पहुंचाया जाता है उसको पहुंचाया जाता है निय नियाएपालिका में बना फिर उसको लागू किस ने किया लागू किया कार्यापालिका में और जैसे ये दोस्तों ये कानून लागू हुआ आपने देखा होगा कि कुछ लोगों ने सुप्रीम कोर्ट का भी सहारा लिया उसको ईली कल बताया था तो ऐसी स्थिती में हम जो है नियाएपालिका का सहारा लेते हैं जो कि निस्पक्ष नियाएपालिका करने के लिए जानी जाती है तो इतनी बातें आपको सौन में आ गई होंगी कि इनका बेसिक बेसिक जो मोटा मोटा एक कार्या है वो मैंने आपको बता दिया बिल बनाती है बिधाईका लागू करती ह यह कार्यापालिका और उसको चुनोती कहां दी जाती है नियापालिका में ठीक अब बढ़ते हैं दोस्तों आगे अब इसके अंग कौन-कौन हो सकते हैं कार्यापालिका में कौन होता है और नियापालिका में कौन-कौन भाग लेता है चलो अब देखो दोस्तों आपने देख कार बनाई जाती है एक राज्य इस्तर पर और एक केंद्र इस्तर पर ठीक है दोस्तों तो कार्यापाली का जो होती है ये भी दो भागों में विभक्त होती है कहां एक होती है केंद्र इस्तर पर और एक होती है राज्य इस्तर पर ठीक है दोस्तों अब केंद्र में कौन-कौन होता है कार्यापाली का तो दोस्तो सबसे पहले इसमें होता है राष्ट पती राष्ट पती केंद्र की कार्यापाली का तो हेड होता ही होता है लेकिन दोस्तो समस्त कार्यापाली का कभी राष्टपती ही हेड होता है फिर उसके बाद जो है वो है दोस्तों उपराष्टपती कि उपराष्टपती के बाद है दोस्तों पिर्धान मंत्री कि और पिर्धान मंत्री जो हेड होता है वो दोस्तों वो होता है मंत्री परिशत का तो इसके अंदर का मंत्री परिश्द भी आती है और मंत्री परिश्द में जो मंत्री होते हैं दोस्तों वो तीन प्रिकार के मंत्री होते हैं कौन-कौन से होते हैं सबसे पहले होते हैं हमारे कैबिनेट मंत्री फिर होते हैं हमारे राज्य मंत्री और फिर होते हैं हमारे उपमंत्री तो मंत्रियों को तीन भागों में बांटा जाता है मंत्री परिशत के ठीक तो हमने क्या जाना कि सबसे पहले कार्य पालिका का जो हेड होता है वो राष्टेपती होता है फिर उपराष्टेपती और उपराष्टेपती के बाद में जो इसका मेंबर होता है वो प्रधान मंत्री होता है और प्रधान मंत्री जो हेड होता है वो मंत्री परिस्त का होता है राज्य की कार्यपालिका का हेड होता है राज्यपाल पिर उसके बाद में होता है दोस्तों मुख्य मंत्री और उसके बाद में होते ही है दोस्तों इसकी मंत्री परिसद यह कार्यपालिका होती है मोटे तोर पर राज्य की और केंद्र की ठीक है अब इसमें भी दोस्तों मंत् लेकिन यह जो कार्या पालिका है ना jusqu'ोँôm हम ये लोग सकते हैं किसमें बाण सकते हैं एक जगा हं इस्थाई सकते हैं स्टाई गलas just like कि इसथाई बह् domain होते हैं जो एक समय सीमा के लिए मतलब एक उम्र के हिसाब से जैसे कि 60-62 साल तक वो हमारे देश में कार्य करेंगे एक हैना तो जैसे कि IAS LEVEL के जो वह होते थाइकारी तो वह आते है Ace therm के न्दर जीन को हमед ऑफ से vieux 60 वर्स तक उन को रखा जाता है ठीक है वह अधिकारी होते और उस भी हैं हमारे मंत्री लोग यह आते हैं अमारे स्थाइए में ہarpते हैं ऑफ यह राज्य में भी है केंद्र में भी है तो इतना आपको संध में आ गया होगा कारिया पाले का कंसा हिस्सा था तो तो इसी करम में जब हम किलास लेंगे तो राष्टे-पती से ही शुरुवात करेंगे अब बढ़ते हैं दोस्तों बिधाई का की तरफ तो बिधाई का जो होती है दोस्तों ये भी दो इस्तर पर होती है कैसे कैसे होती है सायद ये आपको दिखाई दे रहा है या नहीं मैं एक एक बार देख लेता हूं ठीक है दोस्तों यह आपको दिखाई दे रहा तो विधाई का भी विधाई का भी जो है दो इस्तर पर बटियों होती है एक होती है केंद्र में और एक होती है राज्य में ठीक है दोस्तो अब केंद्र में भी दो भाग होते हैं और राज्य में भी दो भाग होते हैं बिधाई का के मतलब जो बिधी बनाने का कार्रे करती है जो कानून बनाने का कार्रे करती है जिसके अंतरगत केंद्र में हमने देखा होगा दोस्तो केंद्र इस्तर पर और राज्यस्तर पर, तो केंदर में हमने देखा होगा लोकसभा होती है, लोकसभा और राज्यसभा होती है, राज्यसभा को जो है, इस्थाई सधन कहा जाता है, क्योंकि ये कभी भंग नहीं होती है, और लोकसभा को जो है, क्या कहते हैं, हम लोकसभा को कहते हैं, एस्थाई इसको उच्छ सदन कहते हैं और इसको निम्न सदन कहते हैं तो केंदर के अंदर जो विधाईका की सकती है वो है हमारी लोकसभा और राज्यसभा और इन दोनों से मिलकर जो बनती है दोस्तों वो बनती है हमारी संसद ठीका दोस्तों अब बात करते हैं राज्य की तो राज्य के अंदर जो होती है दोस्तों उसे हम कहते हैं बिधान मंडल और बिधान मंडल को जो दो भागों में बाटा जा सकता है उसको कहते हैं बिधान सभा और बिधान परिसद बिधान परिसद बिधान सभा दोस्तो हर एक राज्जे में होती है बिधान परिशद अभी तक तो साथ राज्जियों में है लेकिन ये सक्ति राज्जे की बिधान सभा को ही प्राप्त होती है कि अगर वो अपने राज्जे में बिधान परिशद चाहती है तो वो केंद्र से गुहार लगा सक सब्堯 और और दिलोक समझ je संसद केंदर में बनाते हैं यह बनात कानून और कानून जो बनाता है इतना आपको समझ में आ रहा होगा अब देखो दोस्तो जो संसद में चुन कर जाते हैं सदस्य वो कहलाए जाते हैं संसद और जो विधान मंडल में सदस्य चुन कर जाते हैं उनको हम विधायक कहते हैं जैसा कि MLA, MLC और इसके अंदर हम कहते हैं दोस्तो MP है ना जो संसद जाते हैं वो यहां जाते हैं और जो व नोग चुनाव करते हैं तो इससे बनती है हमारी और यही कोई भी कानून बनाने के उसमें बात दिया होते हैं मतलब है ना इनी की जिम्मेदारी होती है कोई भी कानून बनाने की अब देखो दोस्तो क्या कोई वेक्ति या कोई मंत्री एक ही बार में बिधाईका का और कार्यपालिका का सदस्य मेंबर हो सकता है तो इसका जवाब है दोस्तो हाँ जो मैं बता रहा वो प्रिधान मंत्री होता ही है तो दोस्तो अगर वो विधाईका में रहकर काम कर रहा है तो विधाईका का हिस्सा है लेकिन अगर वो प्रिधान मंत्री के अपने ओपिस में बैठ कर काम कर रहा है तो वो कार्यपालिका का भी हिस्सा हो जाता है ऐसे ही जो मंत्री दोस्तो सरक मंत्री परिस्त कुन सकते हैं उससे ज़्याद नहीं लोकसवागी कूल संंक्या का 15ital हमारी मंत्री परिसद होती है और उस मंत्री परिशत में मंत्री जाते हैं उनको तीन भागों में विभक्त बनके मंत्री जाएंगे वो कार्यपालिका का भी हिस्सा हो जाएंगे ठीक जैसे कि अब अर्तमान सरकार में आप देख रहे होंगे बहुत सारे मंत्री हैं जो एक सत्ता में सरकार है इस से रिलेटिव मंत्री तो है ही लेकिन वो कार्यपालिका का भी हिस्सा होते हैं लेकिन दो हैं दोस्तों जो मेंबर होते हूँ सदस्य पाव हिस्सा होते हैं और सत्ता में अगर मंथरी subscribe कर लें और वीडियो पसंद है तो like कर दें और अपनी जो जिग्यासा है कुछ और भी जानना चाहते हैं तो comment box में आप comment भी कर सकते हैं तो यह मोटी मोटी बाते थी दोस्तों ठीक है तो यह कहलाता है हमारा बिदाई का और यह कहलाता है हमारा कार्य पालिका इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा अब बढ़ते हैं दोस्तों आगे अगर आपको नोट करना है तो आप नोट करते रही है अगर आपको स्क्रीन सोट लेना है तो आप स्क्रीन सोट भी ले सकते हैं अब बात आती है नियाए पालिका की तो दोस्तों भारत के अंदर नियाए पालिका को स्वतंत्र रखा गया है और एक इकरत रूप में ये कार्या करती है अब एक इकरत कैसे है दोस्तों एक इक चेन वनी होई है एक है ना एक इकरत इसलिए है क्योंकि एक उपर से नीचे तक या नीचे से ऊपर तक एक चेन है जिसके अनुसार हमारी नयाय पाले का कार्या करती है जैसे कि सबसे पहले आता है दोस्तों हाई कोड फिर उसके बाद में हैं दोस्तों सोरी सुप्रिम कोड फिर है हाई कोड और उसके बाद में हैं डिश्टिक कोड जिसको आप जिला नियाल ही होता हो स appel कहते हैं और जो केंद्र का मतलब का पूरे देस का जो एक सुप्रिम को मिताई तो यह चेंद्र केंद्र तो दोस्तों यहां से अगंडिर है आगर दो मामला जाएगा तो पयॉड स्सक्राइब आर उपारण ए बिद्धाःका हमें आपने देखा होगा यह सवतंत्र रखा गया इसको एक एक एकरत रखा गया है ठीक है दोस्तों तो हाइए कोट का क्या है कैसी नियाय पालिका का कार्यपालिका से पिर्थक करन अगर आपको याद हो है ना तो यह मैंने बताया था आपको राज्य कार्यपालिका और नियाएपालिका का पिर्थक करन अगर दोस्तों अगर इनका एक इक्रत हो तो आपने देखा होगा कि जो सरकार सत्ता में हैं और सुप्रियम कोट के जो चीफ है या मतलब किसी भी राज्य के चीफ जस्टिस मान लो आप तो उन दोनों में एक तरीके का तालमेल हो जाता अगर वो गलत भी करना चाहते तो वो गलत कर सकते थे अच्छा करना चाहते वह तो खेर बहुत दूर की बात है लेकिन अपने मन मरजी के मुताबिक वो लोक तंत्र को चला सकते थे इसलिए हमारे देश में दोस्तों नियाय पालिका को स्वतंत्र रखा गया है अगर यहां से कोई अभी मामला बिगड़ता है तो वो न्याय अले में जाता है और महाँ पर उसका न्याय पूरवक्श न्याय होता है ठीक दोस्तों तो इतनी बाते आपको ठीक है तो दोस्तो ये थी आपकी छोटी सी किलास अगर आपको कुछ थोड़ा सा समझ में आया है थोड़ी सी जिग्या सा बड़ी है है ना और जो आपकी पहले एक सोच थी या जो डाउड थे अगर वो केलियर हो गए हैं तो दोस्तो आपसे बिंती है आप चैनल को बाव दें वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों में सेयर करें अब दोस्तों जैसे सबसे पहले हम कार्यापालिका पढ़ेंगे ना तो कार्यापालिका में उसी क्रम में हम पढ़ते चले जाएंगे सबसे पहले क्या पढ़ेंगे राष्टपती उपराष्टपती पिरदान लिए पाल का थी राज जेपाल मुख्य मंत्री उसकी मंत्री परिसत यह सब पढ़ेंगे तो दोस्तों अच्छे समझ में आएगा आप सम्मीन धान पढ़ने में आपको मज़ा भी आएगा उम्मीद करता हूं दोस्तों जो मैंने समझाया वो आपको समझ में आ गया होगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार